मेरा तीर आप तक क्यों नहीं पहुच रहा वासुदेव मुझे एक्षमा कर दीजिये वासुदेव मैं आपके वास्तविक रूप से अनभिग्य था आप अवश्य मेरा वद कर सकते हैं किन्तु आप मेरा वद करने हेतु अपने प्रण को त्यागने के लिए सज्ज हुए हैं अवश्य ही मेरा कोई महान दोश होगा क्या दोश है मेरा वस्तविक बताईए अज्यान आपका दोश है महमहीम आपने धर्म के वास्तविक रूप को जानने का तो कभी प्रयास ही नहीं किया गरुणा के छत्र तले जब तक समग्र संसार समा नहीं जाता तब तक समाज में धर्म अधूरा रहता किन्तु आपने केवल अपने परिवार का विचार किया तंसार के कल्यान का तो विचार ही नहीं किया आपने इसलिए आपका त्याग भी स्वार्थ का ही रूप है मैंने अपने पिता के सुख हे तू राज्य का त्याग किया आजी वन ब्रह्म चर्य की प्रतिज्या लिए इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं था वासुदेव ब्रह्म चर्य की प्रतिज्या और राज सिंघासन का त्याग अवश्य उत्तमकार रे थे किन्तु आपने समाज के प्रती अपने उत्तरदाइत्व का त्याक्यों कर दिया महामहिंग पुरु वंच में आप भी संखर्ष नहों अस्तिनापूर के आज सिंहासन के लिए दुद्धना और पुरु राष्ट की प्रजा को अन्या दुखना कि अपने चारो और दृष्टी डालिये महामहिंग या चल रहा है या आपकी प्रतिज्या ने इस विग्रह को इस युद्ध को टाला तो नहीं कि अपने अपनी प्रतिज्या को धर्म माना यदि वो वास्तव में धर्म होता तो यह महायुद्धी क्यों होता वास्तव में धर्म किसी मृष्ट विचार का नाम नहीं ना ही किसी परमपरा का नाम है धर्म तो जीवन का नाम है और जीवन निरंतर बदलता रहता है, नहीं आपने कर्म का ही त्याक करते जामाउ है कि मुन से तो जीवन के पठेख भग्वर्म उंचित घर्म भी है वास्तव Г Durit लुएं महामही इस जन में आप कर्म के बंधन से ना बंधे इस कारण आपने कोई वास्तविक कर्म किया ही नहीं कर्म का आर्ष होता है निर्णे लेना और अपने निर्णे के परिणामों को स्विकार करना इस वापने कब कोई निर्णे लिया महमही राज पांडू के राज अभिशेक का निड़ने क्या आपका निड़ने था एक चन्म सनेत्रहीन व्यक्ति राजा बनने के योगी नहीं होता इसलिए मेरा मत्व है कि जेश्ट प्राता पांडू का राज अभिशेक होना चाहिए अब अब आज दितराश को अधर्म से रोकने का प्रयास क्यों नहीं किया आपने महा महीं कुमार दुर्योदन पर वार करने वाले इन मत्स जन्नों का नयाई तो कीजिए इंस सब के शिर्ट करता है यह तो अत्या चाह रहे हैं अदेश का पारन हो यूद सभा का निड़ने और उसमें पांचाली के अपमान को ना रोकने का निड़ने आपके पास आमर्थे भी था और शक्ति भी किन्तु आप निड़ने नहीं ले सके माह में आप केवल अपनी प्रतिग्या और अपने प्रण से बंधे रहें मैं दास बनकर अपना जीवन यदीद करूँगा वास्तव में कर्तव्य के नाम पर निड़ने लेने के उत्तरदायत्व से आप भागते रहें क्या निड़ने लेने से ही बंधन नहीं बंते वासुदेव बंधन से चूटने के लिए निश्काम कर्म के सिंधान्द को समझते तो आपका जीवन खर्म मैं हो जाता महमत बंधन से चूटने के लिए आपने कर्म का त्याग क्यों किया कर्म के फल का त्याग करते किसी के आदेश को कर्तव्य मानने के स्थान पर अपने कर्म को कर्तव्य मानते तो भी बंदन से छूट जाते बहुत समय पूर वापने प्रतिज्या ली ते उस समय आप सारा भविष्य जानते थे परिस्तितियां बदल गई महामहीम समय में परिवर्तन आ गया किन्तु आपने अपनी प्रतिज्या नहीं तोड़ी और नहीं किसी परिवर्तन को स्विकार किया उसी का परिणाम है याज ये युद्ध हो रहा है तो नहीं कि प्रतिज्या का गोई मूद नहीं अवश्य जिस प्रतिज्या से सारे समाज को लाब उसका मुल्य अवश्य मनुष्य की प्रतिज्या उसका निर्णय तारे समाज को हानी पहुचाने लगे उसी क्षण उस प्रतिज्या को तोड़ना निवार्य हो जाता है महमहीं आज पांडवों के पक्ष में रहेकर युद्ध करने का निर्णय यदि आप ना ले पाए तो कम से कम शस्त्रों का त्याग करके अपनी मृत्यों को स्विकार कर लीजिए आज पांडवों के पक्ष में रहेकर युद्ध करने का निर्णय यदि आप ना ले पाए तो कम से कम शस्त्रों का त्याग करके अपनी मृत्यों को स्विकार कर लीजिए मैं स्विकार करता हूँ बस देव यदि आपका दियापवाख्यान मुझे जीवन खाल का प्राप्त हो था तो इतने अन्या है नहीं होते हैं इंतु जीवन में ना से प्रित्यु में आपका दियापवाख्यान अवश्य उप्योगी होगा आपके द्वारा मृत्युतों मेरा परम सवभाग्य होगा नेरा अंत कर दीजिए वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा मैं आप लोग के लिए इसी तरह का वीडियो लाते रहू थे जैसी आपकी चामा महीं है